लागडाउन के दोरान शनिवार को वंटागिया गाउं में परधान मंतरी गरीब करन्यार अन्य योजना के तहर सभी राशन कारधारकों को निशुल्क प्रती यूनिट पांच किलो ग्राम चावल बांटा गया इस दोरान मंतागिया गाउं के कोटेदार ने कहा सभी कारधारकों को निशुल्क प्रती यूनिट पांच किलो ग्राम चावल बांटा जा रहा है चावल बाटते समय कारधारकों को सोशल डिस्टेंस को ध्यान में रखते हुए एक मीटर की दूरी के घेरे में खड़ा करवा क बारी बारी से राशन दिया जा रहा है कारधारकों के लिए हैंडवाश और सैनिटाइजर की विष्टा की गई है जो भी कारधारक दूर से आता है उसको हैंडवाश करवाकर ही लाइन में लगाए जाता है जिस से कुरोना वाईरस के संक्रमार्ट से बचा जा सके इस समझ म कि अधा करेंगे कुछ भणी पर्थानी हो रही है पर देखी दिखी आधा करेंगे दिखेंगे लिए बस्तवरा पर अधाए प्जाग द्रधार अधार प्जार करेंगे कर दो होग मारू copies अपक दो हो मार राइप दो पु हार रहत्या टॉ जग समझे कला walk क्तर सेक्वाँ दो थे हो एंग शोर कि क्यां के शिछो को मासे गें हरे हैं असो कुमार दिए हम पांच है पचेस किलो मिला है by लूठ house क wiped brought in कितना राशन मिला है आपको 25 किलो कितने परिवार है आप लोग पाँच लोग कितना क्या मिला आपको चावल भर 25 किलो मेरा नाम दीपक पास्वान प्रधानमंत्री जन कल्यान योजना की ताद जो भी खाध्यान उपलब्ध है उस योजना का भरपूर तरीके से पालन किया जा रहा है और प्रति ब्यक्ति 5 किलो प्रति उनिट के दर से रासन बित्रित की जा रही है और सबसे पाली बात है कि पाले यो लागडाउन का जो सरकार ने लागडाउन की है उसका पालन बहुत खुबी से किया जा रहा है जैसे कि राशन बाड़ते वक्त पले पबलिक आ रही है तो पले उसको हाथ दुला जा रहा है है हैंडवाट से हाथ दुलाने के बाद उनको एक एक दो-दो मीटर के दूरी पर प्रतिवक्त खड़ा किया जा रहा है और खड़ा करने के बाद उनको फिर सेनिटाजर लगा कर फिर मसीन पर उनकी फिंगर लगाई जा रही है, अगर फिंगर एक्सेप्ट कर ले रहा है, एक्सेप्ट करने के बाद उनके प्तुरां तो रासन प्लब्द करा दिया रहा है, उसल डिस्टेंस में कम सकम एक मिटर की दूरी पर हम लोगे खड़ा किया जा रहा है, गोला रिबे ख्याइर, तो पांच किलो अगर नेठ तो 25 किलो दे रहे हैं, अगर उनके फ्न दौक दीया जा रहा है, अगर ऑगर आता या रहे है तो हम लोग जो एदम निहायत पाफे आतर है, तो तो उनको परदान लिख पाल लिख दे रहा है तो उनको भी ते दिया रहा है दूरी दूरी बनाने के दूरी ले एक मीटर की दूरी बना के गोला बना करके बटवाये जा रहा है